मेरे बहुत बहुत प्यारे साथियों, आप सभी को डॉक्टर विजय अग्रवाल का बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। फ्रेंड्स, मैंने एक ट्रेंड देखा है और ट्रेंड यह कि जैसे ही कोई युवक या युवती सर्विस में आते हैं और अपेक्षाकृत तो थोड़ी सी भी ठीक ठाक सर्विस में आ जाते हैं, उनके आँखों में, दोनों आँखों में दो सपने पलने तुरंत शुरू हो जाते हैं और उसमें एक होता है अपना घर और दूसरा होता है अपनी गाड़ी। मैं इसके विरोध में नहीं हूँ, बिल्कुल भी विरोध में नहीं हूँ, क्योंकि आज की हमारी आवश्यकताओं में शामिल हो चुके हैं और अगर हम शुरू से ही प्लान कर लेते हैं तो एक बहुत अच्छी बात है ये, क्योंकि रहने के लिए घर चाहिए, आने जाने के लिए आजकल गाड़ियाँ चाहिए। दोस्तों, यहाँ मैं इसी से संबंधित जिस विषय पर बात कर रहा हूँ उसका जो शेड है, यानी कि उसकी जो छवि है, उसका जो झुकाव है, वह दूसरी तरफ है। और आज मैं आप सबसे बात करने जा रहा हूँ घर के बारे में नहीं, बल्कि बड़े घर के बारे में। और जब मैं बड़ा घर कह रहा हूँ तो मेरा संबंध सीधे सीधे भूमि से है, यानी कि बहुत बड़ी जमीन में बनाया हुआ एक ऐसा घर जिसमें कई बेडरूम होंगे, कई बाथरूम होंगे, एक से अधिक ड्राइंग रूम होंगे, किचन भले ही एक या उससे अधिक हो, यानी कि अच्छा खासा बड़ा घर। जब आप अमेरिका में जाएंगे और किसी से बात करेंगे तो वहाँ घरों का बड़ा क्रेज है। हर कोई अपनी बात में ले आता है कि मेरा जो मकान है वो इतने मिलियन डॉलर का है और तुम्हारा कितने का है और उसने ये मकान लिया है। वहाँ पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा क्रेज है और वहाँ लोग फटाफट खूब अपने मकान बदलते भी रहते हैं। खैर, दरअसल हुआ ये कि मैं अभी कौन बनेगा करोड़पति देख रहा था और आपने भी शायद देखा हो कि अभी शुक्रवार वाले एपिसोड में जैकी श्राफ आए थे। जैकी श्राफ और उनके साथ सुनील शेट्टी थे। जैकी श्राफ के बारे में सुनील शेट्टी जी ने एक बहुत अच्छा संस्मरण सुनाया, बहुत अच्छा संस्मरण सुनाया और वो संस्मरण इतना खूबसूरत था कि सच पूछिए कि मैं भी अंदर से नहा गया, नहा गया मतलब आंसुओं से भीग गया। और जैकी श्राफ तो सुबक सुबक कर रो ही रहे थे। और मुझे लगता है कि यदि आपने यह एपिसोड देखा होगा तो डेफिनेटली आपकी भी आंखें नम हो गई होंगी। वहीं से मैंने अपने इस विषय का चयन किया है, बड़ा घर। उसमें सुनील शेट्टी जी ने बताया कि जैकी श्राफ उन्हें बता रहे थे कि जब हम लोग छोटे घर में रहते थे, ध्यान से सुनिएगा, जब हम लोग छोटे घर में रहते थे तो मेरी माँ जब कमरे में खांसती थी तो मुझे पता चल जाता था कि माँ खांस रही है, राइट। और जब हम लोग बड़े घर में चले गए तो एक कमरे में खामोशी के साथ जो उनकी माँ थी वो दुनिया छोड़ करके चली गई, या हो सकता है कि खांसते खांसते ही दुनिया छोड़कर चली गई हों, लेकिन हम लोगों को पता नहीं चल पाया क्योंकि वो बड़ा घर था, आवाज नहीं पहुंच पाई होगी।
दोस्तों, हाँ, बहुत अच्छे तरीके से देख सकते थे हम लोग कि जैकी श्रॉफ के मन में इस बात को लेकर के कितना गंभीर अपराध बोध है। और बस इसके बाद उन्होंने रोना शुरू किया, सुबकना शुरू किया और सच पूछे तो आखिरी तक वो अपने आप को संभाल नहीं पाए। ये था बड़ा घर, या आप यूँ कह लीजिए कि बड़े घर की देन। और इसमें आप देखिए कि संबंध और भौतिकता या सुविधाएँ, इन दोनों के बीच में आपको कोई तालमेल दिखाई नहीं दे रहा होगा। हमारे जो संबंध होते हैं, जो व्यक्तिगत संबंध होते हैं, जो भावनाओं पर आधारित संबंध होते हैं, वो भौतिकता की बाट नहीं जो होते हैं कि ऐसा होगा तो ऐसा होगा। हमारे यहाँ मान लीजिए पाँच मेंबर हैं तो हम तब एक साथ रहेंगे जब हमारे पास पाँच कमरों वाला मकान हो जाएगा। Not at all. वो अगर वे सच में यदि भावनात्मक स्तर पर जुड़े हुए हैं तो एक ही कमरा पर्याप्त है, मोर देन इनफ। और अगर भावनात्मक स्तर पर नहीं जुड़े हुए हैं तो पचास कमरे भी कम है, उसे क्या फर्क पड़ता है? क्योंकि भावनाओं का जो एक चिपचिपापन होता है, भावनाओं का जो एक लसलसापन होता है, भावनाओं की जो एक नमी होती है, वो वहाँ है ही नहीं। आ, दोस्तों, मुझे एक बात याद आ रही है, शायद उन्नीस सौ अट्ठासी, अठासी, नवासी की बात होगी। एक उस समय बहुत बड़े लीडर हुआ करते थे, लाडली मोहन निगम साहब। बहुत ही रिनाउंड लीडर थे, बहुत ही सम्मानित नेता थे और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी थे। मुझे एक सरकारी काम से उनके पास भेजा गया और जब मैंने एड्रेस पता किया तो वो कनाट प्लेस के पास में साउथ कोर्ट और नॉर्थ नॉर्थ कोर्ट है, साउथ कोर्ट और नॉर्थ कोर्ट। तो मुझे बताया गया कि वो साउथ कोर्ट के इस नंबर में रहते हैं। तो मैं तो नया नया था, जब मैं गया तो मैं देख करके चौंक गया कि अरे यहाँ लाडली मोहन निगम रह रहे हैं। दो कमरों का एक हॉस्टल नुमा निवास जो अंग्रेजों के समय में बनाया गया था, उसमें एक कमरे में ड्राइंग रूम बना हुआ था जिसमें दुनिया भर की किताबें, अखबारें ये सब लदी हुई थी, और एक अंदर बेडरूम था और एक छोटा सा किचन, बस। और लाडली मोहन निगम साहब बहुत ही सीनियर सांसद थे, उन्हें बहुत बड़ी कोठी मिल सकती थी, लेकिन समाजवादी विचारधारा के थे, वो इसी में मगन थे और इसी में खुश थे। वो रहते थे और उनकी पत्नी रहती थी, बस। और इतने सम्मानित व्यक्ति, इतने महान व्यक्ति, बहुत ही सिद्धस्थ सांसद, उनके दिमाग में कहीं भी बड़े घर की कामना नहीं थी। उनके लिए वो छोटा घर ही सबसे बड़ा घर था। तो दोस्तों, ये मैंने दो उदाहरण आपके सामने रखे हैं और इन उदाहरणों पर आप विचार कीजिए। हो सकता है कि जिंदगी के कोई डायमंड का टुकड़ा आपके हाथ आ जाए। अब मुझे अनुमति दें। नमस्कार।